Hello friends, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मात्र दो kacche aalu का बहुत ही ज़्यादा Crispy और tasty nasta. इस नाश्ते को आप एक बार बनाकर खाएंगे तो बार बार बनाना चाहेंगे। खाने में ये बहुत ही ज़्यादा tasty होने के साथ साथ हेल्थी भी है, क्योंकि हम इसे बहुत ही कम तेल में बनाएंगे। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लें। साथ में जो घंटी आती है उसे भी ज़रूर प्रेस कर दें, ताकि हमारे चैनल पर जब भी नई वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन यानी कि मैसेज आपको मिल सके और आप फटाफट से वीडियो को वॉच कर सकें। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होंगे kacche aalu. तो यहाँ पर हमने दो मीडियम साइज़ के kacche aalu लिए हैं। अगर आपके पास बड़े आलू है तो आप एक आलू का इस्तेमाल कीजिएगा। तो सबसे पहले अपने आलूओं को हम अच्छे से पील कर लेंगे। आप चाहें तो इसे पीलर की हेल्प से भी पील कर सकते हैं या फिर चाकू से भी अच्छे से पील कर सकते हैं। एक बार आलू अच्छे से पील हो जाएगा, उसके बाद हमारे आलू काले ना पड़े इसके लिए हम इसे पानी में डाल देंगे। तो अब इसी पानी में हम अपने आलूओं को अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे। तो आपके पास जिस तरह का भी कद्दूकस है आप उससे अपने आलू को अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे। तो मात्र एक मिनट लगेगा इन आलूओं को अच्छे से कद्दूकस करने में। तो यहाँ पर देखिए, हमने महीन वाली साइड से आलू को कद्दूकस किया है, मोटी वाली साइड से नहीं किया है। इससे हमारे आलू बहुत जल्दी कुक हो जाएंगे। तो यहाँ पर हमने अपने दोनों ही आलू को अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। तो अब इन कद्दूकस किए हुए आलू को हम इसी पानी में रहने देंगे। इससे हमारे जो आलू है वो बिल्कुल भी ब्लैक नहीं पड़ेंगे। तो अब इन कद्दूकस किए हुए आलू को हम साइड में रख देंगे और अब फटाफट से एक दूसरा बोल ले लेंगे। इसमें हम अपने नाश्ते के लिए दूसरी प्रिपरेशन करेंगे। तो फ्रेंड, अब अपने नाश्ते को बनाने के लिए हम एक बैटर तैयार करेंगे। इसके लिए हम लेंगे एक चौथाई कप जितनी सूजी। तो सूजी आप मोटी या महीन कोई भी दाने की इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बस एक चौथाई कप जितनी सूजी आपको लेनी है और इसे आपको बोल में ट्रांसफ़र कर देना है। जितना हमने सूजी लिया है उतना ही हम इसमें ऐड करेंगे बेसन। तो बेसन को हमने अच्छे से छान लिया है, उसके बाद ही इस्तेमाल किया है। तो दोनों की मेजरमेंट सेम रहेगी। और अब हम इसमें डालेंगे एक कप जितना पानी और इसे डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो सूजी और बेसन को फूलने में एक से दो मिनट लगेगा। तो इस बैटर को हम एक मिनट के लिए इसी तरह से छोड़ देंगे। तो इसे आपको अच्छे से मिक्स करना है, इसके अंदर बिल्कुल भी गुठलियाँ वगैरह नहीं होनी चाहिए, ये मेक श्योर कर लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब इसे हम एक मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देते हैं। तो बैटर को रेस्ट करते हुए एक से दो मिनट हो चुके हैं। तो अब हमने जो अपने आलू को कद्दूकस करके रखा था उसे हम दो से तीन पानी अच्छे से वॉश कर लेंगे। उसके बाद इन आलू के लच्छे को हम इसी बैटर में डाल देंगे। इससे हमारे नाश्ते में बहुत ही अच्छे से क्रिस्पनेस आएगी और खाने में ये बहुत ही ज़्यादा tasty लगेगा। तो आलू डालने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे एक बारीक कटी हुई प्याज। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप प्याज को स्किप भी कर सकते हैं। साथ ही हम इसमें डालेंगे खूब सारी फ्रेश बारीक कटी हुई हरी धनिया। साथ ही अपने नाश्ते को थोड़ा सा स्पाइसी बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच जितना चिली फ्लेक्स। अगर आप बहुत ज़्यादा स्पाइसी नहीं खाते हैं तो आप इसकी जगह पर हरी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और नमक डालने के बाद इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है, लेकिन हमारा जो बैटर है वो थोड़ा सा हमें गाढ़ा लग रहा है, इसलिए हम इसकी कंसिस्टेंसी को थोड़ा सा मेंटेन करने के लिए इसमें थोड़ा सा पानी और डालेंगे, तकरीबन एक चौथाई कप जितना, और इसे डालकर हम इस तरह से इसका बैटर तैयार करेंगे। तो बैटर को हम दो से तीन मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ेंगे ताकि इसके अंदर जो सूजी है वो अच्छे से फूल जाए। तो जैसे ही हमारा बैटर फूल जाएगा हम चलेंगे अपने नेक्स्ट स्टेप पर।
तो तीन से चार मिनट हो चुका है तो हमारी जो सूजी है वो काफ़ी अच्छे से फूल गई है और आप देख सकते हैं बैटर थोड़ा सा गाढ़ा भी हो चुका है। तो अब फटाफट से चलेंगे अपनी गैस की तरफ। गैस पर हम एक कढ़ाई रखेंगे, उसमें हम डालेंगे दो छोटे चम्मच जितना तेल। तो अब इस तेल को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच जितनी राई। तो यहाँ पर हमने मोटी वाली राई का इस्तेमाल किया, आप चाहें तो महीन वाली राई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच जितना साबुत जीरा और थोड़े से हम इसमें ऐड करेंगे कड़ी पत्ता। तो इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से चटकने देंगे। जैसे ही सारी चीज़ें अच्छे से चटकने लगेंगी वैसे ही हम इसमें अपने बैटर को डाल देंगे। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि राई को आपको अच्छे से चटकने देना है। जैसे ही राई चटकने लगे वैसे ही बैटर को डालना है। उससे पहले बैटर को नहीं डालेंगे वरना हमारी राई की जो कड़वाहट होती है वो आ जाएगी नाश्ते में और खाने में ही बिल्कुल भी टेस्टी नहीं लगेगा। तो एक बार जब राई अच्छे से चटक जाएगी तभी अपने बैटर को हम इसमें डालेंगे और बैटर को हम बराबर चलाते रहेंगे। मीडियम फ्लेम पर हम इसे अच्छे से पकाएंगे दो से तीन मिनट के लिए। जैसे ही हमारा जो बैटर है वो अच्छे से थिक होने लगेगा और ये एक डो की फॉर्म में आने लगेगा तब तक कि हमें इसे पकाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे ही हमारा ये मिक्सचर अच्छे से पक जाएगा ये हमारे हाथों पे बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं और एक कढ़ाई की सतह को छोड़ने लगेगा। तो ये साइन है कि हमारा जो मिक्सचर है वो काफ़ी अच्छे से कुक हो चुका है। तो अब अपनी गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे और इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। जब तक कि हमारा ये मिश्रण ठंडा हो रहा है तब तक कि अपनी हम चटनी की तैयारी कर लेते हैं।
तो फ्रेंड्स, चटनी बनाने के लिए सबसे पहले हम जार ले लेंगे, उसमें हम ऐड करेंगे थोड़ी सी धनिया। तो धनिया की जो क्वांटिटी होगी वो सबसे ज़्यादा होगी। आप चाहें तो यहाँ पर थोड़े से पुदीने के पत्ते भी ऐड कर सकते हैं। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे दो कलियाँ लहसुन की। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो आप लहसुन को स्किप कर सकते हैं। एक गांठ हम इसमें ऐड करेंगे अदरक का टुकड़ा। चार से पाँच हम इसमें ऐड करेंगे हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने स्पाइस के अकॉर्डिंग ही डालिएगा। इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से रोस्टेड चने, तकरीबन दो छोटे चम्मच जितना। तो ये बहुत ज़्यादा नहीं डालना है आपको। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक डालने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जितना साबुत जीरा। इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा नींबू का रस। इससे हमारी चटनी बहुत ही ज़्यादा चटपटी लगेगी। तो इस तरह से सारी चीज़ों को डालने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई कप जितना पानी और इसे हम अच्छे से पीस लेंगे। तो चलिए फ्रेंड, इसे पीस लेते हैं। तो यहाँ पर हमारी ये थिक सी चटनी रेडी हो चुकी है। हमने यहाँ पर रोस्टेड चने का इस्तेमाल किया है। इससे हमारी जो चटनी होगी वो बिल्कुल भी पानी नहीं बनेगी। तो चटनी को हम एक दूसरे बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और अब चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप पर।
तो फ्रेंड, अब अपने नाश्ते को सेट करने के लिए हम इस तरह की स्क्वायर वाली टिन ले लेंगे। अगर आपके पास इस तरह की टिन नहीं है तो आप इसे प्लेट में भी अच्छे से सेट कर सकते हैं। तो टिन को हम अच्छे से ऑयल से ग्रेस कर लेंगे। उसके बाद हमने जो अपना मिश्रण तैयार किया था उसे हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे ऐड करने के बाद आपको इसे हाथों से अच्छे से टैप कर देना है। तो इसे हम आधे पर ही टैप करेंगे ताकि हमारा जो नाश्ता है वो थोड़ा सा थिक बने, यानी कि मोटा बने। इससे हमारा जो नाश्ता होता है वो अंदर से थोड़ा सा सॉफ्ट रहता है, क्योंकि हमारा नाश्ता ऑलरेडी कुक है तो बस इसे ऊपर से अच्छे से Crispy करना है, बहुत ज़्यादा अंदर तक Crispy नहीं करना है। तो देखिए इस तरह से हम इसे हाथों से हल्का सा टैप कर देंगे, इवन कर लेंगे।
एक बार जब ये अच्छे से सेट हो जाएगा तब हम इसे कट करेंगे। तो चलिए फ्रेंड, इसे अब हम सेट होने देते हैं। तो देखिए दो से तीन मिनट हो चुका है और हमारा नाश्ता काफ़ी अच्छे से सेट हो चुका है और ये काफ़ी अच्छे से ठंडा भी हो चुका है। तो सबसे पहले हम इसके कॉर्नर्स को इस तरह से रिमूव करेंगे। कॉर्नर से रिमूव करने से ये बहुत ही ईजिली निकल जाता है, बिल्कुल भी ब्रेक नहीं होता है। तो इस तरह से सबसे पहले हम नाइफ़ से इसे कॉर्नर से निकाल लेंगे। उसके बाद इस तरह से हम हल्का सा इसे टैप करेंगे टिन को और ये हमारा नाश्ता निकल कर आ गया है। तो अब इसे हम कट कर लेंगे। तो यहाँ पर हम इसे स्क्वायर शेप में कट कर रहे हैं। आप चाहें तो इसे किसी भी शेप में बना सकते हैं। तो इस तरह से आपको इसके एक बड़े बड़े स्क्वायर बना लेने हैं। तो यहाँ पर चलिए फटाफट से इसी तरह से हम इसे कट कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने अपने सारे नाश्ते को कट करके रख लिया है। आप चाहें तो इसे फ्रीज़ में स्टोर करके भी रख सकते हैं। अगर आप इसमें प्याज नहीं डालेंगे तो ये नाश्ता हफ्तों तक चल जाएगा। जब भी आपके मेहमान आए तो आप उन्हें फ्राई करके दे सकते हैं। लेकिन हमने इसमें प्याज डाला है तो इसे हम अभी फ्राई करेंगे। तो इसके लिए हम एक पैन में थोड़ा सा तेल गर्म होने के लिए रख देंगे। जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा हम इसे एक एक करके पैन में डालेंगे और इसे हम अच्छे से Crispy होने तक फ्राई करेंगे। आप चाहें तो इन्हें डीप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन हमने अपने नाश्ते को थोड़ा सा हेल्दी रखने के लिए इसे हल्का सा सेलो फ्राई करेंगे। आप चाहें तो इसे हल्का सा ऑयल लगाकर सेक भी सकते हैं, उससे भी हमारा नाश्ता बहुत ही अच्छे से Crispy हो जाएगा। लेकिन इसमें थोड़ा एक्स्ट्रा तेल डालेंगे तो ये और भी ज़्यादा Crispy होगा। तो देखिए यहाँ पर जैसे ये एक साइड से अच्छे से Crispy हो जाएगा, हम इसे पलट देंगे और पलट करके दूसरी साइड भी अच्छे से Crispy होने तक फ्राई करेंगे। तो गैस की फ्लेम एकदम मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर हम इसे अच्छे से फ्राई करेंगे। दोनों साइड से जब अच्छे से फ्राई हो जाएगा तो हम इसकी साइड वाले हिस्से को भी फ्राई करेंगे ताकि ये चारों तरफ से अच्छे से इवनली Crispy हो जाए। क्योंकि हमारा नाश्ता ऑलरेडी कुक है तो इसे Crispy होने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। बस आपको इसकी साइड को बराबर से चेंज करते रहना है ताकि ये चारों साइड से अच्छे से Crispy हो जाए। और जैसे ही इसमें बहुत ही प्यारा सा कलर आ जाएगा और ये चारों तरफ से अच्छे से Crispy हो जाएंगे तब हम इसे तेल से बाहर निकाल लेंगे और इसे हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो देखिए कितना प्यारा सा कलर आ चुका है हमारे इस नाश्ते में। तो अब इसे हम गर्मा गर्म सर्व कर देते हैं। आप इसे किसी भी चटनी के साथ इंजॉय कर सकते हैं, आप इसे चाय के साथ ले सकते हैं। बहुत ही हेल्दी और tasty recipe है और बहुत ही कम सामान से बनकर तैयार हो जाती है। तो बच्चे से लेकर बड़े तक इस नाश्ते को बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे क्योंकि ये ऊपर से Crispy होता है और अंदर से सॉफ्ट। तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और हमें कमेंट में बताइएगा कि आपको हमारी आज की रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए फ्रेंड, मैं आपको इसे तोड़कर भी दिखा देती हूँ कि ऊपर से जितना Crispy है अंदर से कितना सॉफ्ट है। तो सबसे पहले आप इसकी क्रिस्पीनेस सुन सकते हैं। ऊपर से जितना Crispy है अंदर से उतना ही ज़्यादा सॉफ्ट और बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट और बहुत ही टेम्पटिंग सी रेसिपी है। इसे आप किसी भी चटनी के साथ इंजॉय कर सकते हैं। तो अगर आप बच्चों को दे रहे हैं तो टमाटो केचप के साथ दें, वो बहुत ज़्यादा अच्छे से खाएंगे और पूरा लंच फिनिश करके आएंगे। तो इस तरह से आप उन्हें लंच बॉक्स में इस नाश्ते को बनाकर दे सकते हैं। तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और हमें कमेंट में बताइएगा कि आपको हमारी आज की रेसिपी कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही नई मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Bye bye and take care and thanks for watching.